भारतीय जनता पार्टी ने करहल सीट पर अखिलेश यादव के जीजा को टिकट दे दिया है। जी हाँ, बात कर रहे हैं हम अनुजेश यादव के बारे में। सपा मुखिया अखिलेश यादव के जीजा अनुजेश यादव को मिला है बीजेपी की ओर से करहल सीट से टिकट। पहले इस सीट से सपा मुखिया खुद विधायक थे। इस सीट पर सपा ने मैनपुरी के सांसद रह चुके तेज प्रताप यादव को उतारा है, जो कि मुलायम परिवार के ही हैं। तेज प्रताप यादव को उतारकर अखिलेश परिवारवाद को बढ़ावा दे रहे हैं। इसी का फायदा बीजेपी उठाएगी, लेकिन बीजेपी ने भी अलग तरीके से मोहरा यहाँ पर बिछाया है। मैनपुरी की जिस करहल सीट से सपा मुखिया अखिलेश ने इस्तीफा दिया, उस सीट पर बीजेपी उनके ही जीजा अनुजेश यादव को उतारकर यादव परिवार पर बहुत बड़ा वार के लिए तैयार है। जी हाँ, मुलायम परिवार के और अनुजेश के बीच का मुकाबला महामुकाबला के तौर पर नजर आएगा। अखिलेश ने अपने भतीजे को उतारा है, जो कि मैनपुरी के पूर्व सांसद भी रह चुके हैं। अनुजेश मुलायम परिवार के दामाद हैं और mulayamsinghyadav के भाई अभय राम यादव की बेटी संध्या यादव के पति हैं। संध्या आजमगढ़ से सांसद धर्मेंद्र यादव की सगी बहन है। धर्मेंद्र जो अखिलेश के बहुत करीबी में से एक है। संध्या यादव मुलायम परिवार की पहली बेटी है जिन्होंने राजनीति में कदम रखा था। आपको बता दें, मैनपुरी की जिला पंचायत अध्यक्ष भी वो रह चुकी हैं। संध्या और अनुजेश को समाजवादी पार्टी से निकाल दिया गया था, जिसके बाद दोनों ने भाजपा ज्वाइन किया। आखिर में भाजपा उन्हें एक बड़े रणनीति के साथ उपचुनाव के लिए तैयार कर उतार रही है मैदान पर। गौर हो कि अनुजेश का परिवार शुरू से राजनीति में है, समाजवादी पार्टी से जुड़ा भी है। उनकी मां मैनपुरी की घिरोर विधानसभा सीट से समाजवादी पार्टी के पर विधायक रह चुकी है टिकट पर। वहीं लोकसभा चुनाव के दौरान ऐसी चर्चाएं थी कि बीजेपी मुलायम परिवार के ही किसी सदस्य को डिंपल यादव के सामने उतार सकती है। अपर्णा यादव जो कि मुलायम परिवार की बहू है, इनके नाम पहले सामने आए थे, लेकिन बाद में अनुजेश का नाम सामने आया। NEXT9NEWS रूम की रिपोर्ट।